जय हिंद, आप सभी लोगों का स्वागत है national cobra cadet YouTube channel में। आपका यह वीडियो ITBP के बारे में होने जा रहा है, जो आपका अपकमिंग एग्जाम है। अपकमिंग एग्जाम में आपका कोई भी एग्जाम हो, जैसे कि कॉम्बेटेंट ministerial का हो गया, ट्रेडमैन में टेलर, सफाई, washerman, barber, cobbler, motor mechanic हो गया, फार्मासिस्ट हो गया, एजुकेशन हो गया, और भी जितने सारे ट्रेड हैं, आने वाला आपका एग्जाम है जो कि आपका सत्ताईस तारीख को कंडक्ट होने वाला है और भी उसमें चल रहा है, ठीक है। तो उसके बारे में बात होने जा रहा है। क्या बात होगा कि इम्पोर्टेंट कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं कि आपको पूरा एकदम दिमाग में रख के रखना है, नहीं तो आप अपना आंसर की download नहीं कर पाओगे। तो चलिए आप सीधे आ जाइए अब admit card पे। ये आपके पीछे जो दिख रहा है admit card, ये ITBP ministerial का है, ठीक है। इसी तरह से आपको और भी आपका जो सफाई वाले होंगे, ट्रेडमैन में होंगे, उनका अपना आया होगा, मोटर मैकेनिक का तो अभी आया नहीं है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पे क्या क्या प्रोसीजर है, कैसे कैसे आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको ध्यान में रखना है। मैं भी अपने में admit card को ओपन कर ले रहा हूं और यहाँ पे नहीं तो इस तरह से पीछे देख देख करके बताना पड़ेगा, तो मैं यहीं से आपको देख करके बता दूंगा और आपको बता दूंगा, पीछे आप देखते रहिएगा। अभी ये देखिए admit card combatant ministerial 2022-23, इसी तरह आप पे भी लिखा है जो लोग किसी भी ट्रेड से हैं। तो चलिए सीधे आते हैं पॉइंट पे। मैं लाइव आया होता है ना, तो लाइव में अगर आवाज आया होता तो वहां पे आपका क्वेरी सुना होता, अपना भी जो भी रहा होता, हम लोग अपना बात किए होते, जो भी प्रॉब्लम रहा होता सॉर्ट किए होते। और चलिए इसको जानने के बाद फिर हम आगे चलेंगे और भी आपसे बात बता देंगे, यहाँ पे बताएंगे। तो जो सबसे पहला चीज है ना कि आप अपना admit card को कैसे download करेंगे, तो जो वैसे तो आप download कर लिए होंगे, अगर नहीं पता होगा फिर भी ITBP का रोल नंबर आपको लिखना है। जो आपका admit card मिला होगा ना, जो आप फिजिकल क्वालिफाई करके आए होंगे, उस पर ITBP रोल नंबर लिखा होगा, आपको उसको इंटर करके अपना डीओबी लिख करके आप download कर सकते हो। जैसा आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो है कि ITBP रोल नंबर लिखा हुआ है ना, ITBP रोल नंबर को लिखना है, डेट ऑफ बर्थ को लिख करके। ये तो फिलहाल आपका जो है कि प्रोफार्मा दिख रहा है। और देख लीजिए date and time of exam, जो डेट है टाइम का सत्ताईस सितंबर 2022, वो ये सब है। बाकी रिपोर्टिंग टाइम, सेंटर कहाँ पर है देख लिया, आयोन डिजिटल केशवपुरम कानपुर का है। अब आ जाइए सीधे आप मेन पे। अभी यहाँ पे थोड़ा सा और बता दे रहा हूँ कि आप जो अपना डॉक्यूमेंट लेकर के जाते हो, जैसे कि आपका हो गया फोटोग्राफ, दो फोटो, एक फोटो ऐसे लगता है, एक फोटो दो फोटो लेकर के, दो फोटो आप लेकर के जाइएगा। आधार कार्ड अपना एक आइडेंटिटी गवर्नमेंट वाला आधार कार्ड लेकर के चले जाइएगा, और दो कलर प्रिंट आउट, वैसे तो एक कलर लगता है एक वैसे, लेकिन आप दोनों लेते जाइएगा। कलर ब्लैक एंड व्हाइट भी कहीं कहीं एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा, बाद में कहीं आगे दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो आप दो अपना कलर admit card लेते जाइएगा, और पेन उनका तो ज़रूरत रहता नहीं, वैसे एक पेन रख लीजिएगा, वो लोग अपना खुद का देते ही हैं। आप कई बार गए होंगे, आपको पता चल गया होगा। चलिए अब आते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट पे, जो कि सबसे मेन वाला पॉइंट है। तो ये जो स्क्रॉल होकर के नीचे चल रहा है, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौवें पॉइंट पे आ जाइए आप, नौवें पॉइंट पे आ जाइए। नौवां पॉइंट भी भाई साहब क्या कह रहा है, नौवां पॉइंट ही सबसे बढ़िया पॉइंट है। इसी में जो कहना है नौवें में और नीचे चौदहवें वाले पॉइंट में क्लियर कर दिया गया है। जैसे आपका बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का जो ministerial वाले एसआई स्टेनो वाले लोग एग्जाम दिए हैं, उन लोगों में भी यही लोचा हो गया है कि तुरंत क्या किया कि admit card result निकलने के बाद टाइपिंग मेडिकल साथ में करा ले। जो जो लोग अब ओवर वेट रहे होंगे उनका क्या हुआ होगा, पूरा बाहर हो जाएंगे। अब एक दिन में मेडिकल में क्या होने वाला है, वैसे तीस दिन का री मेडिकल का टाइम मिलता है। अब मेडिकल हो गया, मान लीजिए फेल हो गए तो फिर री मेडिकल अगले दिन दो दिन में मिलेगा, तो दो दिन में आप कितना वजन डाउन कर लोगे, दो तीन किलो मैक्सिमम, ठीक है। तो नौवें वाले पॉइंट पे आ जाइए। अब नौवां वाले पॉइंट पे अब इसको पढ़ना पूरा, अब कि पूरा शुरू से candidate can download their admit card, ये सब छोड़ दीजिए। अब आ जाइए रिस्पॉन्स शीट के बारे में, यहाँ पे देख लीजिए, online response link in portal with documentary evidence within twenty four hour period of objection management portal का। इसका मतलब क्या है कि जैसे ही आप एग्जाम देकर क्या आओगे, नीचे लिखा हुआ है कि आपका जो है कि चौबीस घंटे में अपलोड कर दिया जाएगा। यही चौबीस घंटे में आपका, जैसे आपका एग्जाम है मान लीजिए सत्ताईस को, अट्ठाईस को ही आपका ऑब्जेक्शन के लिए पोर्टल को ओपन कर दिया जाएगा, यानी कि आपके आंसर की आ जाएगा और जा करके आप वहां से आप अपना ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। हाँ, इस चीज का ध्यान रखिए, आप, आपको ऐसा लगेगा कि गलती नहीं होगा उन, उन लोगों से, क्योंकि आंसर जो दो लोग दे देंगे सही है। जो मैं मिला रहा था, जो एग्जाम हुआ था ITBP का ही पॉइनियर का, उसमें काफी गलत था। जैसे कि पूछा था कि इक्वलिटी बिफोर लॉ कौन सा आर्टिकल स्टेट करता है, तो उसमें था आंसर आर्टिकल 16, जो कि आर्टिकल 16 डेफिनेटली नो तो अपॉर्चुनिटी का बात करता है, चौदह आर्टिकल नंबर 14 था, यह रॉन्ग था। और आपका एक क्वेश्चन था कि इसी तरह से क्वेश्चन रॉन्ग थे और पूरा क्लियरली पता चल रहा था, आर्टिकल का ही था, ठीक है। तो आ जाइए नीचे, जो कि आपका लिंक ITBP वाले वेबसाइट पे दे देंगे, वैसे मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, वैसे वो ना अपने वेबसाइट पे अभी मैं जा करके, चलिए आ जाइए उसी ITBP के ऑफिशियल पेज पे मैं दिखा दे रहा हूँ। जैसे ITBP रिक्रूटमेंट लॉगिन पे ऐसा ओपन होकर क्या आएगा, सबसे टॉप पे लिखा रहेगा व्यू सीबीटी, इतने तारीख को जो कंडक्ट एग्जाम हुआ उस पर क्लिक करके जा सकते हैं। नहीं तो फिर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से चैनल जो है उससे जुड़ जाइएगा, मैं वहाँ पे आपको जरूर बता दूंगा। वहाँ पे जैसे कि अभी क्या हुआ है कि एनिमल ट्रांसपोर्ट वाले लोगों का एडमिट वो आया है, सॉरी आंसर की आया है, उन लोगों का पेपर हुआ था अट्ठारह तारीख को, तो आंसर की आया, तो मैं उसे तुरंत क्या किया हूँ कि भेज दिया हूँ और टेलीग्राम ग्रुप में भी बता दिया, भैया जा करके आप अपना डाउनलोड कर लो। तो इतना हो गया कि यह हो गया कि आप एग्जाम दे करके आ गए तो अपना आप आंसर की डाउनलोड कर ले कर लोगे, ठीक है। अब जब आंसर की डाउनलोड कर लोगे, अब उसके बाद क्या होगा कि मिला लिए कि आपका कितना सही होगा, कितना गलत होगा, कितना मार्क्स आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, और कट ऑफ के बारे में अनप्रिडिक्टेबल है। फिर अब आप ये जो पॉइंट नंबर 14 पे आ जाइए, candidate are advise to visit ITBP recruitment website frequently. Frequently आपको हमेशा जा जा करके चेक करना है, क्योंकि जैसे ही आपका CBT exam, computer based examination conduct हो जाएगा, जैसे कितने तारीख को था, 27 को था, तो उसके बाद क्या किया जाएगा, तुरंत आपका admit card को पब्लिश, तुरंत आपको नेक्स्ट स्टेज के लिए बुलाया जाएगा 7 से 10 दिन में नेक्स्ट स्टेज के लिए, जो कि नेक्स्ट स्टेज क्या है आपका टाइपिंग है और मेडिकल के लिए। मेडिकल भी साथ ही में करवाने का बहुत ज़्यादा 99 पॉइंट समथिंग परसेंट में आप ले लीजिए कि तुरंत करवाने का पॉसिबिलिटी है। तो अभी इसी के साथ साथ आप आगे का भी तैयारी करिए, ठीक है। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। सो फॉर जय हिंद।